कभी-कभी कुछ चीज़ें शिशु के विकास को रोक देती हैं, शिशु के विकास पर बुरा असर डालती हैं। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Baby Care Family पर। गर्भावस्था सामान्य अवस्था से बहुत भिन्न होती है, बहुत अलग होती है, क्योंकि गर्भावस्था के दौरान आपके गर्भ में शिशु नौ महीने तक रहता है, साथ ही शिशु का शारीरिक विकास होता है, शिशु की शारीरिक संरचना तैयार होती है, जिसमें कुछ पोषक तत्व बाधा बन सकते हैं और विकास को रोक सकते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि क्या Pregnancy में आपको आड़ू खाना चाहिए या नहीं खाना चाहिए। तो आइए अपनी वीडियो को हम शुरू करते हैं। गर्भावस्था के दौरान आड़ू खाने से आपको और आपके गर्भ में पल रहे शिशु को बहुत फ़ायदा होता है, क्योंकि आड़ू में बहुत अधिक मात्रा में पोषक तत्व मौजूद होते हैं। मगर आड़ू खाने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है, वरना ये चीज़ बच्चे के विकास पर बुरा असर डाल सकती है, उसके विकास को रोक सकती है। तो आइए अपनी वीडियो को हम शुरू करते हैं। गर्भावस्था में जब भी आप आड़ू खाते हैं तो इससे आपको बहुत अधिक फ़ायदा होता है, क्योंकि आड़ू में बहुत अधिक मात्रा में पोषक तत्व मौजूद होते हैं। आड़ू आयरन और कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है। इसी के साथ आड़ू में मौजूद होता है protein, phosphorus, zinc, copper, magnesium, potassium, folate, selenium. इसी के साथ आड़ू में पाया जाता है vitamin B six, vitamin A, vitamin C और विटामिन के। इसी के साथ आड़ू में पानी की भी मात्रा पाई जाती है। अब बात करते हैं गर्भावस्था के दौरान जब आप आड़ू का सेवन करते हैं तो इससे आपको और आपके गर्भ में पल रहे शिशु को क्या लाभ होता है। नंबर वन, गर्भावस्था में जब आप आड़ू का सेवन करते हैं तो इससे आपको मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ में मदद मिलती है। गर्भावस्था के दौरान सबसे अधिक खतरा होता है आपको मधुमेह होने का यानी कि डायबिटीज़ होने का। आड़ू का सेवन आपको मदद करता है डायबिटीज़ से बचाने में। अगर आपको गर्भावस्था के दौरान डायबिटीज़ होता है तो इसका असर आपके शिशु के ऊपर भी पड़ता है। नंबर टू, गर्भावस्था के दौरान जब आप आड़ू का सेवन करते हैं तो इससे आपकी हड्डियां मजबूत होती हैं। यही असर आपके शिशु के ऊपर भी पड़ता है। शिशु की हड्डियां भी मजबूत होती हैं और उनका विकास तेज़ी से होता है, क्योंकि आड़ू कैल्शियम का बहुत अच्छा सोर्स माना जाता है। इसी के साथ आड़ू में बहुत अच्छी मात्रा में आयरन होता है, जिससे शिशु के विकास में बहुत अच्छी मदद मिलती है। नंबर थ्री, आड़ू खाने से आपका पाचन तंत्र मजबूत होता है और यही असर आपके शिशु के ऊपर भी पड़ता है। गर्भावस्था के दौरान पाचन से संबंधित बहुत अधिक समस्या होती हैं, उसमें से एक प्रॉब्लम होती है कॉन्स्टिपेशन की। जब आप आड़ू का सेवन करते हैं तो इससे आपका पाचन तंत्र मजबूत होता है, साथ ही आपको कॉन्स्टिपेशन में भी मदद मिलती है। नंबर फोर, आड़ू का सेवन करने से आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है। आड़ू में मौजूद होता है विटामिन सी, जिससे आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है और यही असर आपके शिशु के ऊपर भी पड़ता है। इसलिए गर्भावस्था के दौरान आपको आड़ू का सेवन ज़रूर करना चाहिए।
नंबर फाइव, आड़ू खाने से बेबी का विकास बहुत अच्छे से होता है, बेबी के विकास में बहुत अच्छी मदद मिलती है। इसलिए आड़ू का सेवन आपके लिए और आपके घर में पल रहे शिशु के लिए, दोनों के लिए ही बहुत ज़रूरी होता है। गर्भावस्था में आड़ू खाने से पहले आपको डॉक्टर की सलाह ज़रूर लेनी चाहिए, क्योंकि हर एक प्रेगनेंसी अलग-अलग होती है और हर प्रेगनेंसी पर हर एक चीज़ का असर अलग-अलग पड़ता है। अब बात करते हैं आड़ू खाने से पहले आपको किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। नंबर वन, पूरे दिन भर में आपको एक से अधिक आड़ू नहीं खाना चाहिए। नंबर टू, आड़ू खाने से पहले आपको उसको अच्छे से धोकर अच्छे से साफ़ करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपने देखा होगा आड़ू के ऊपर हल्के से बाल और रुएं जैसे होते हैं। इसीलिए आपको आड़ू खाने से पहले उसे अच्छे से धोना है, उसे अच्छे से साफ़ करना है। नंबर थ्री, आपको कच्चे आड़ू का सेवन नहीं करना है। गर्भावस्था के दौरान सही से पके हुए आड़ू का ही सेवन आपको करना चाहिए। नंबर फोर, आपको सड़े हुए या पुराने आड़ू का नंबर फोर, गर्भावस्था के दौरान आपको सड़े हुए या बासी या पुराने आड़ू का सेवन नहीं करना चाहिए। नंबर फाइव, आपको आधा कटा हुआ रखा हुआ फल नहीं खाना है, यानी कि दो घंटे पहले या एक घंटे पहले आपने अगर काट कर उसको रखा है तो उसका सेवन अब आपको नहीं करना है। गर्भावस्था के दौरान जब भी आप फल खाते हैं तो आपको तुरंत काट कर खाना है, रखा हुआ, सड़ा हुआ या बासी नहीं खाना चाहिए। आड़ू खाने से पहले इन सावधानियों पर ध्यान देना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो शिशु के विकास पर गलत असर पड़ सकता है, शिशु का विकास रुक सकता है। आपने अक्सर सुना होगा कि आड़ू नहीं खाना चाहिए क्योंकि आड़ू का सेवन करने से शिशु के शरीर पर अधिक बाल उग जाते हैं। इसी के साथ बहुत अधिक बातें हैं जो आड़ू के बारे में कही जाती हैं, मगर आड़ू आपके लिए और आपके घर में पल रहे शिशु के लिए बहुत मददगार होता है अगर आप इन बातों का ध्यान रखते हैं तो। आशा करते हैं हमारे इस वीडियो से आपको मदद ज़रूर मिली होगी, तो प्लीज़ इस वीडियो को औरों को भी ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उनकी भी मदद हो सके। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। साथ ही अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि प्रेगनेंसी और पेरेंटिंग से जुड़ी ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आपको मिलती रहें। कोई भी सवाल या सुझाव हो तो कमेंट करके ज़रूर लिखिएगा। हमारी वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा।